So welcome back guys, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं BRL008 का first chapter human resource management and overview. तो Human Resource Management क्या होता है इस चीज़ का हम ओवरव्यू लेने वाले हैं इस पूरे chapter में। तो एज यूजुअल हम इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। So introduction, human resource management जो है सबसे कॉमन पाया हुआ रिसोर्सेस है और इंडिया में तो सबसे ज़्यादा, क्योंकि इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है तो इतने सारे ह्यूमंस हैं और इतने सारे ह्यूमंस हैं तो इतने सारे रिसोर्सेस हैं। बट इतने सारे होने के बावजूद भी इसको यूज़ कर पाना थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। क्यों? क्योंकि कोई भी मशीनरी हो गई, कोई भी टूल्स हो गए, उनके पास दिमाग नहीं होता, उनके पास फीलिंग्स नहीं होती, तो उनसे आप जैसा काम कराना चाहते हो वो काम वैसा करेंगे। बट क्योंकि इंसान के पास दिमाग होता है, फीलिंग होती है, तो उससे एकदम जैसा आप चाहते हो वैसे ही काम करा पाना थोड़ा सा मुश्किल है। अगर आप ये कर पाते हो तो फिर तो आप, अ, Human Resource Management ईजिली कर सकते हो। क्योंकि Human Resource Management एक ऐसा रिसोर्स है जिसको डेली डेली इस्तेमाल करना है। एक ऑर्गेनाइजेशन में काम हमेशा चलता है, कई कई जगह ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलता है, और जहाँ पर ट्वेंटी फोर सेवन नहीं चलता तो मंडे टू फ्राइडे चलता है, तो डेली चलता है। तो वहाँ पर डेली काम चल रहा है तो आपको डेली डेली मैनेज करना है Human Resource को। तो डेली डेली Human Resource को मैनेज कर पाना काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स काम हो जाता है, क्योंकि आपको डेली कोई नया आइडिया के साथ आना है, कोई नया तरीके के साथ आना है, ताकि आप अगले एम्प्लॉय को मोटिवेट कर सको और उनको काम करा सको जैसा आप चाहते हैं करके, ठीक है। नेक्स्ट ये है कि Human Resource एक एकमात्र ऐसा नेचुरल रिसोर्स है, बाकी सारे रिसोर्सेज भी है जैसे कोल हो गए, मेटल हो गए, ये भी नेचुरल रिसोर्सेस है, बट Human Resource एक ऐसा नेचुरल रिसोर्स है जो कि ने-, नेचर के थ्रू आया है, जिसका यूनिक फीचर ये है कि इस रिसोर्स को आप यूज़ करते जाओगे करते जाओगे ना, तो ये वक्त के साथ और भी ज़्यादा नॉलेजेबल और, और भी ज़्यादा स्किलफुल और भी ज़्यादा सफिशिएंट हो जाएगा, इफेक्टिव और एफिशिएंट तरीके से काम करने लगेगा। बट बाकी रिसोर्सेज जो होते हैं वो वक्त के साथ डिप्रिसिएशन हो जाते हैं उसका, मतलब मशीन है तो धीरे धीरे उसका वैल्यू कम होगा, अ, गाड़ी है उसका भी धीरे धीरे वैल्यू कम होगा, टूल्स है धीरे धीरे उसका वैल्यू कम होगा, फिर एक व-, वक्त बाद आपको नया खरीदना पड़ेगा। बट Human Resource भी स्किलफुल हो जाता है वक्त के साथ साथ। नेक्स्ट स्लाइड पे हम आ जाते हैं कि यहाँ पर Human Resource के डेफिनेशन ही दिए हुए हैं। तो Human Resource क्या है? बेसिकली Human Resource पीपल को यूज़ करने का तरीका है, पीपल को यूज़ करने को किस तरीके से कर सकते हो उस चीज़ का management के बारे में हम HRM में पढ़ते हैं, जिसमें हम एम्प्लॉयज़ को कमिटेड करना चाहते हैं, अ, काम के लिए। नेक्स्ट इंटीग्रेट, इंटीग्रेट मतलब अखंड होने चाहिए, मतलब एक ही डायरेक्शन में सबका फोकस होना चाहिए, सब एक ही डायरेक्शन में काम कर रहे हैं वो करना चाहिए। नेक्स्ट है कि कंट्रीब्यूटिंग होने चाहिए। कंट्रीब्यूटिंग मतलब सारे एम्प्लॉय का जो काम है ना वो कंट्रीब्यूशन देना चाहिए ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करने में। जो ऑर्गेनाइजेशन ने गोल फिक्स करके रखा है ना, हर एक एम्प्लॉय अपना अपना थोड़ा काम करके थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूशन दे रहा है ऑर्गेनाइजेशन के, अ, अपने ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने में। तो ये तीन मेन पॉइंट्स हैं Human Resource Management के अंदर जो आते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दो मैंने डेफिनेशंस लिखी हुई हैं, दोनों में से कुछ भी आप चूज कर सकते हैं। तो पहला डेफिनेशन है HRM is the process of managing people in organization in a structure and thorough manner. This covers the field of staffing, hiring people मतलब पीपल्स को ज्वाइन करवाना। Next retention of people, बना के रखना उस ऑर्गेनाइजेशन में। पे एंड पर्क्स, उनको पैसा देने का काम और पर्क्स क्या क्या देने हैं, क्या क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट्स देने हैं, ठीक है। And management, performance management, change management and taking care of exist from the company to round off the activities. ये हो गया पहला डेफिनेशन। दूसरा डेफिनेशन है HRM encompasses the management of people in organization from a macro perspective, that is managing people in the form of collective relationship between management and employee. ये थे दो डेफिनेशन Human Resource Management के। अब हम आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, जो कि है the effective and efficient management. अब इफेक्टिव और एफिशिएंट management क्या होता है, ठीक है, और इसकी मदद से क्या होता है। जब भी, भी आप HRM अच्छी तरीके से इस्तेमाल करोगे तो उसका फ़ायदा क्या होगा कि पहली बात तो हाई प्रोडक्टिविटी, जितना अच्छे से काम कर रहे हैं लोग उसकी वजह से प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। नेक्स्ट प्रॉफिट बढ़ेंगे, increase in the next growth. Growth मतलब ऑर्गेनाइजेशनल ग्रोथ, ऑर्गेनाइजेशन का ग्रोथ होगा कि सारे काम अच्छे से हो रहे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन का भी ग्रोथ होगा यहाँ पर। नेक्स्ट आ जाता है इंक्रीज मार्केट वैल्यू, मार्केट में वैल्यू बढ़ेगी, जितना ज़्यादा आपका काम रहेगा अच्छा उतना ज़्यादा मार्केट में आपकी वैल्यू बढ़ेगी। नेक्स्ट आ जाता है एनहेंस इन कंपनी इमेज। अब कंपनी इमेज की किस तरीके से एनहेंसमेंट होगी, जैसे आप रिटेल में अगर आप बात करें, आपके जो एम्प्लॉयज़ है अगर वो अच्छी तरीके से किसी भी कस्टमर को सर्व करेंगे ना तो उससे होगा क्या कि उनको भी फ़ायदा होगा और कस्टमर को भी फ़ायदा होगा, क्योंकि वो स्किलफुल होंगे और ज़्यादा, और कस्टमर को फ़ायदा कैसे होगा कि उनको लगेगा कि मेरे को अच्छी तरीके से सर्व किया जा रहा है, और उसी वजह से होगा क्या, कस्टमर सेटिस्फैक्शन हो जाएगा। कस्टमर सेटिस्फैक्शन रिटेल में सबसे बड़ी चीज़ है वो। नेक्स्ट है healthy organisation, climate and culture. अब ऑर्गेनाइजेशन का जो क्लाइमेट और कल्चर है वो भी हेल्दी मेंटेन रहेगा। मतलब अगर लोग एक दू, एक दूसरे एम्प्लॉय के बीच में झगड़ा होगा अगर, तो फिर वो दोनों एक दूसरे से अच्छे से बात नहीं करेंगे, कोई भी इन्फॉर्मेशन होगा उनको पास करना होगा एक दूसरे को तो वो करने में हिचकिचाएंगे, करेंगे नहीं ढंग से। तो उस वजह से क्या है, अच्छे से कल्चर मेंटेन नहीं रहेगा, क्लाइमेट अच्छे से मेंटेन नहीं रहेगा ऑर्गेनाइजेशन का। HRM अच्छे से काम करेगा तो एम्प्लॉयज़ के बीच में झगड़ा नहीं रहेगा, और झगड़ा नहीं रहेगा तो सब कुछ अच्छे तरीके से काम करेगा, और उसी वजह से इफेक्टिव कम्युनिकेशन, जैसे मैंने बोला इफेक्टिव कम्युनिकेशन हो सकेगा। नेक्स्ट है कॉम्पिटिटिव एंड डेवलपमेंट। अब कॉम्पिटिटिव दो तरीके से भी आप ले सकते हो। पहला तो एम्प्लॉयज़, एम्प्लॉयज़ के बीच में कॉम्पिटिशन होगा कि भाई उस बंदे को पर्क्स मिले थे, उसको प्रमोशन मिला था, उसने ऐसा काम किया था तो मैं भी इस बार ऐसा काम करूँगा तो मुझे भी प्रमोशन मिलेगा। और अगर बड़ी तरीके से देखा जाए तो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में, मतलब आपकी आपकी ऑर्गेनाइजेशन प्लस दूसरी ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके बीच में जो कॉम्पिटिशन है, अगर दोनों के एम्प्लॉयज़ अच्छे खासे हैं तो फिर दोनों के बीच का कॉम्पिटिशन अच्छा रहेगा, ठीक है। और उस वजह से क्या होगा कि डेवलपमेंट, अब डेवलपमेंट भी सेल्फ एक एम्प्लॉय का भी हो सकता है और दूसरा ऑर्गेनाइजेशन का भी डेवलपमेंट होगा। तो यहाँ पर ऑर्गेनाइजेशन की ही हम बात करेंगे क्योंकि हमको HRM कहाँ चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन में चाहिए, इसीलिए, ठीक है। तो ये सारे फ़ायदे थे, चार फ़ायदे मैंने यहाँ पर बता दिए इफेक्टिव management के। अब नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं जो कि है core elements of HRM। तो अब core elements of HRM में सबसे आ जाता है पहले तो पीपल ही, क्योंकि भाई जब अगर पीपल ही नहीं होंगे, ह्यूमन ही नहीं होंगे तो फिर किस चीज़ का रिसोर्स management का। तो यहाँ पर मैंने एक चीज़ लिखी है कि जो Human Resource है ना, वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में देख लो, आपको आठ से आठ घंटे का लाइक काम करना होता है, आठ से बारह घंटा, कभी कभी बारह घंटे की शिफ्ट भी करनी पड़ती है, बट मोस्टली आठ घंटे की शिफ्ट ही किए जाते हैं। तो उसमें क्या होता है कि एट घंटे तक ऐसा माना जाता है कि आठ घंटे तक अगर कोई इंसान काम कर रहा है तो वो अपना हंड्रेड परसेंट फुल पोटेंशियल दे सकता है। उसके बाद अगर और भी ज़्यादा उस पर वर्कलोड डालोगे तो थोड़ा सा थका हारा काम करेगा और उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा। बट रिटेल ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसा है जहाँ पर working hours ten to twelve hours तक हो जाते हैं। टेन आवर तो मिनिमम हो गया। अब क्योंकि यहाँ पर एक्स्ट्रा काम करना पड़ रहा है तो और हाँ ten to twelve hours with break, मतलब दो घंटा एक ढाई घंटे का ब्रेक हो गया उस बारह घंटे में, तो भी अगर दस घंटे का भी शिफ्ट मान लो तो टू पॉइंट फाइव आवर्स की उसको अगर ब्रेक मिल रही है तो फिर भी आठ घंटा उसको काम करना पड़ रहा है। और आठ घंटे वाले जो काम करता है उसमें भी उसका लंच ब्रेक तो होता होगा, तो आठ घंटे वाले में भी अगर एक घंटे का भी अगर वो लंच ब्रेक ले रहा है तो सात घंटे ही काम कर रहा है, दो घंटे का लिया तो छः घंटा काम कर रहा है, बस इतना ही। लेकिन टेन टू ट्वेल्व आवर्स करना पड़ जाता है, तो ये थोड़ा सा हेक्टिक हो जाता है एम्प्लॉयज़ के लिए भी, उनको और भी ज़्यादा इसलिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है ताकि वो इतना देर काम कर सकें। नेक्स्ट है management. अब Human Resource management में क्या होता है? Human Resource management में हमको क्या मैनेज करना होता है, मतलब पहली बात तो डेवलपमेंट होते रहे ऑर्गेनाइजेशन की, एक्विजिशनिंग डेवलपमेंट की, ऑर्गेनाइजेशन की डेवलपमेंट होती रहे। दूसरा है मेंटेन, मेंटेन करके रखना है। जो जैसे आपने कोई ग्रोथ करी है अपने ऑर्गेनाइजेशन की ना, तो एक बार आप अच्छे खासे स्टेज पर पहुंच चुके हैं तो आपको वहाँ पर बने रहना है ना, नीचे नहीं गिरना है, वहाँ पर मेंटेन करके रखना है अपनी ग्रोथ को, ठीक है। रेम्यूनरेशन ऑफ एम्प्लॉयज़, ठीक है, सारे एम्प्लॉयज़ का पेमेंट क्या करना है, उनको क्या क्या पर्क्स देने हैं, रेम्यूनरेशन मतलब वही होता है क्या क्या उनको देना है, जैसे पेमेंट्स हो गए, सैलरी हो गए, वेजेस हो गए, या फिर और भी कुछ बोनसेस हो गए, ये सारी चीज़ें रेम्यूनरेशन के अंदर आ जाती है। नेक्स्ट इंटीग्रेशन एंड कंसिस्टेंसी। अब इंटीग्रेशन क्या होता है और कंसिस्टेंसी क्या होता है? इंटीग्रेशन का हिंदी में मतलब होता है एकाकरण या एकीकरण, मतलब सब एक साथ मिलके काम करें, क्योंकि अगर सब डाइवर्स होकर काम करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन का गोल तो एक ही है ना, तो वो उसको अचीव करना है, अलग अलग डायरेक्शंस में काम करने से ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी मतलब Human Resource management में आपको डेली डेली मैनेज करना है, हर बंदे को, हर एम्प्लॉय को आपको डेली मैनेज करना है, हर हफ्ते मैनेज करना है, हर महीने मैनेज करना है, हर साल मैनेज करना है। तो एक कंसिस्टेंसी बनी रहनी चाहिए, वरना थोड़ा सा ढील दोगे तो फिर एम्प्लॉयज़ ढंग से काम नहीं करेंगे, तो वो फिर आपके ऑर्गेनाइजेशन गोल के लिए नुकसानदेह हो सकता है। नेक्स्ट है इन्फ्लुएंस। अब इन्फ्लुएंस मतलब HRM को इन्फ्लुएंस करना होता है, HRM ही इन्फ्लुएंस करता है तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन की जो काम है वो कितनी इफेक्टिवली हो रही है, ठीक है। इफेक्टिवनेस HRM ही ला सकता है, मतलब एच आर अगर अच्छे से आपने Human Resource का इस्तेमाल किया है तो वो क्या करेगा, जो ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनसे अच्छे से काम कराएगा, जिसकी वजह से क्वालिटी बढ़ जाएगी प्रोडक्ट और सर्विसेज की, अच्छे से काम हो रहा है इसलिए। और दूसरा ये है कि सबसे गोल्डन पॉइंट की ऑर्गेनाइजेशन गोल जो है वो अचीव होगा। एप्लीकेबिलिटी, अब एप्लीकेबिलिटी की बात करी जाए तो HRM ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ बिजनेस में ही एप्लीकेबल है, बिजनेस में ही यूज़ होता है और कहीं पर नहीं होता। इसको आप और भी ज़्यादा जैसे नॉन बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वहाँ पर भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे एजुकेशन, हेल्थ एंड रिक्रिएशंस, ठीक है, इन सारी जगहों पर भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये कुछ कोर एलिमेंट्स थे, पांच कोर एलिमेंट्स यहाँ पर थे, people, management, integration and consistency, influence and applicability. Next हम आ जाते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ HRM क्या है। अब किसी भी चीज़ का ऑब्जेक्टिव क्या है, ज़रूरत क्या है, ठीक है, तो HRM की क्या क्या ज़रूरत है, तो पहले मतलब ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या ज़रूरत भी है ये भी बोल सकते हैं। तो HRM में सबसे पहले आ जाता है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। तो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव मैंने बोला जैसे ऑर्गेनाइजेशन गोल कि रिटेल में हर एक ऑर्गेनाइजेशन का अपना एक गोल होता है जिसको उसको अचीव करना होता है, ठीक है। वो उस मतलब सपोज़ कुछ भी गोल हो सकता है, जैसे मेरे को अपना प्रॉफिट ट्वेल्व परसेंट या ट्वेंटी परसेंट तक इस साल बढ़ाना है, या फिर मेरे को अपने ऑर्गेनाइजेशन में एक नया डिपार्टमेंट खोलना है, उसके लिए मेरे को पैसे कलेक्ट करने हैं, तो ये सारे कुछ भी गोल हो सकते हैं ऑर्गेनाइजेशन के, तो ऑर्गेनाइजेशन का गोल होता है। तो पहला फर्स्ट हो गया ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव, दूसरा हो गया फंक्शनल ऑब्जेक्टिव। अब फंक्शनल ऑब्जेक्टिव क्या होता है? फंक्शनल ऑब्जेक्टिव में ये होता है कि HRM को हर एक एम्प्लॉय को राइट जॉब देनी होती है जो वो कर सकता है। पता चला ऐसा जॉब तुमने दे दिया जो वो कर ही नहीं सकता, जिसको आता ही नहीं है, तो वो कैसे करेगा। नेक्स्ट है राइट टाइम पे होना चाहिए। राइट टाइम मतलब सही समय पे उसको काम दे दिया, पता चला एकदम लेट से दे रहे हो, अब उसके काम ख़त्म करते तक अब उस काम की ज़रूरत ही नहीं रही, या फिर वो काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया, जो क्लाइंट था वो नाराज़ हो गया, तो ये सारी चीज़ें। तो फंक्शनल ऑब्जेक्टिव मतलब किसी भी एम्प्लॉय से ढंग से काम कराना, ठीक है। नेक्स्ट है पर्सनल ऑब्जेक्टिव। अब पर्सनल ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, हर एक एम्प्लॉय की खुद की कुछ पर्सनल नीड्स होती है, उसको कुछ कुछ एम होता है। सपोज मेरे को बाइक खरीदना है, मेरे को कोई फ़ोन खरीदना है, या फिर मेरे को कोई कार खरीदनी है, तो ये उसका पर्सनल ऑब्जेक्टिव हो गया। तो जो HRM है, ठीक है, मतलब एच आर मैनेजर, अब HRM नहीं, नहीं बोलूँगा, एच आर मैनेजर ही बोलते हैं। तो जो मैनेजर है वो क्या करेगा कि एम्प्लॉय को असिस्ट करेगा, ठीक है तुमको बाइक खरीदनी है ना, तुम ऐसा ऐसा काम करो, इस तरीके से तुम काम करोगे ना तो शायद तुमको बोनस मिल सकता है या फिर ये मिल सकता है, उस वजह से तुम्हारे जो तुम गोल्स फिट करके रखे हैं वो तुम अचीव कर पाओगे। तो उससे क्या होगा कि एम्प्लॉय भी खुश होगा कि ओके चलो मेरे को HRM जो है हेल्प कर रहा है, मैनेजर जो है हेल्प कर रहा है कि मैं किस तरीके से अपने गोल को अचीव कर सकूँ। तो उसका जब गोल अचीव होने के वो जितना पास पहुँचेगा ना उतना ज़्यादा वो मोटिवेट होगा काम करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट है सोसाइटल ऑब्जेक्टिव। अब सोसाइटल ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, ह्यूमंस कहाँ से आए हैं, सोसाइटी से ही आए हैं। सोसाइटी ने ही सारे ह्यूमंस जो हैं वो दिए हैं ऑर्गेनाइजेशन को काम करने के लिए। तो अब ऑर्गेनाइजेशन का ये बनता है अपना अपनी तरफ से मोटिव, या फिर इतना बनता है कि वो सोसाइटी को भी कुछ दे इन रिटर्न में। जब ऑर्गेनाइजेशन को दिया है इतने सारे एम्प्लॉयज़ तो सोसाइटी को भी कुछ तो मिलना चाहिए। तो सोसाइटी को क्या मिलना चाहिए, तो सबसे पहले तो वो ऑर्गेनाइजेशन एथिकली काम करे, कोई उल्टे सीधे काम ना करे। नेक्स्ट है कि सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे कचड़े ज़्यादा ना फैलाए, ठीक है, ज़्यादा पॉल्यूशन ना क्रिएट करे, और उस जगह में, वरना वहाँ का वातावरण या फिर वहाँ का सब कुछ ख़राब हो रहा है, तो वो भी नहीं होना चाहिए। और फिर needs and challenges of the society, मतलब कुछ नीड्स हैं अगर सोसाइटी की, कभी किसी को फंड की ज़रूरत पड़ गई या फिर कोई बैकवर्ड लोग हैं जो कुछ बाढ़ वाड़ आ गया उस वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है, तो सोसाइटी को थोड़ी ज़रूरत है, थोड़ी मदद की ज़रूरत है, रिपेयर एंड मेंटेनेंस की ज़रूरत है, तो थोड़ा कुछ अपने तरफ से ऑर्गेनाइजेशन अगर कुछ कर सकता है, कोई कंपनी कुछ कर सकती है हेल्प आउट, तो वो चीज़ करनी चाहिए।